Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके June 2023 exam form के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि आपके June 2023 के जो एग्ज़ाम है वो आपके एक जून से कंडक्ट करवाए जाने हैं। ऐसे में आपके जो exam form है जून एग्ज़ाम के लिए वो अभी भरे जा रहे हैं, जिसकी जो Last Date है आपकी वो 15 अप्रैल है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। आप 15 अप्रैल तक विदाउट लेट फीस अपना exam form भर सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स का कंफ्यूजन बना हुआ है कि exam form की जो Last Date है वो क्या है और exam form की जो Last Date है वो आगे एक्सटेंड होगी या नहीं होगी। तो मैं आपको बता दूं, आपके जो exam form की Last Date है वो 15 अप्रैल 2023 है। 15 अप्रैल 2023 तक आप बिना किसी लेट फाइन के अपना exam form भर सकते हैं। सिर्फ आपको एग्ज़ाम फ़ीस देनी होगी दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट, यानी कि आपके जितने भी सब्जेक्ट हैं तो दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट के हिसाब से आपको फ़ीस देनी होगी। और अगर आप 15 अप्रैल के बाद अपना exam form भरते हैं तो आपको 25 अप्रैल तक का समय दिया जाएगा, यानी 16 अप्रैल से 25 अप्रैल तक आपको exam form भरने का मौका दिया जाएगा, पर यहाँ पर आपको पाँच सौ रुपये अलग से लेट फाइन देना होगा। अगर आप 25 अप्रैल तक अपना exam form नहीं भर पाते हैं तो 26 अप्रैल के बाद भी आपका exam form भरा जाएगा। 26 अप्रैल के बाद आप यहाँ पर exam form भर सकते हैं, पर ग्यारह सौ रुपये लेट फाइन आपको देना होगा। तो आपके exam form की जो Last Date है वो यहाँ पर 15 अप्रैल है। जिन भी स्टूडेंट्स ने अपना exam form नहीं भरा है तो आपसे रिक्वेस्ट है आप जल्द से जल्द अपना exam form भर दें, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि अभी आप exam form नहीं भरेंगे तो आपका एग्ज़ाम फिर दिसंबर में होंगे, जिससे कि आपका काफ़ी Time Waste हो जाएगा। इसलिए आप अपना Time Waste नहीं करना चाहते हैं तो आप जल्द से जल्द अपना exam form भर दें, जिससे कि आपको प्रॉब्लम ना हो। और रही बात आपके exam form की Last Date एक्सटेंड होने की, तो आपके exam form की जो Last Date है वो ऑलरेडी एक्सटेंड की जा चुकी है। अब आपके exam form की जो Last Date है वो एक्सटेंड नहीं होगी, इसलिए आप 15 अप्रैल से पहले अपना exam form भर दें। इसके बाद बात करते हैं कि आपके जो exam form है, तो दोस्तों I hope आपको समझ आ गया होगा कि आपके exam form कब तक भरे जाने हैं। आपके exam form की जो फीस है वो 200 पर सब्जेक्ट है। स्टूडेंट्स को डाउट है कि एग्ज़ाम फ़ीस कितनी है, तो एग्ज़ाम फ़ीस आपसे दो सौ रुपये एक सब्जेक्ट के लिए जाते हैं। अगर आपके चार सब्जेक्ट हैं तो आपको आठ सौ रुपये, आठ सब-, सब्जेक्ट हैं तो दो सौ के हिसाब से सोलह सौ रुपये। और अगर आपका कोई बैक का पेपर है, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनकी पहले एग्ज़ाम में बैक आई है, फेल हुए हैं या एग्ज़ाम स्किप किया है, तो उसके लिए भी आपको सेम यही exam form भरना है। आप अपना exam form अभी भर सकते हैं। आप जो पुराने पेपर हैं इसमें आपकी बैक आई है या स्किप किया था एग्ज़ाम, और आपके जो नए पेपर हैं उनको एक साथ आप अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं, उसकी सारी फीस आपकी इकट्ठे आपकी जमा होगी। अलग से कोई exam form नहीं होता आपके, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का कहना है कि बैक का एग्ज़ाम अलग से होता है, तो बैक का exam form अलग से नहीं होता है। आपका जो exam form है वो दोनों सेम होते हैं। आपका जो exam form है, चाहे वो फेल चाहे वो फेल स्टूडेंट्स के लिए हो, चाहे वो न्यू स्टूडेंट्स के लिए हो, सभी के लिए जो exam form होता है वो सेम होता है। आपके जो एग्ज़ाम है एक जून से लिए जाने, इसलिए अभी तक आपने exam form नहीं भरा है तो जल्द से जल्द पंद्रह अप्रैल तक अपना exam form भर दें। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।